एक ओपन टोटल मेसोरेक्टल एक्सिजन या टीएमई आपके रेक्टम यानी मलाशय और उसके आसपास के कुछ ऊतकों को निकालने के लिए एक सर्जिकल प्रक्रिया यानी ऑपरेशन या शल्य प्रक्रियाएँ है। रेक्टम यानी मलाशय आपकी बड़ी आंत का एनल कैनाल यानी गुदा नहर से पहले का अंतिम हिस्सा है। रेक्टम यानी मलाशय आपके शरीर के ठोस अपशिष्ट, जिसे फिसिस यानी मल कहा जाता है, उसे जब तक आप अपने शरीर में से बाहर नहीं निकालते हैं, तब तक संग्रहित करता है। मेसोरेक्टम आपके रेक्टम यानी मलाशय के आसपास का उत्तंक है, जिनमें लिम्फ नोड्स यानी लसिका ग्रंथि होते हैं। टोटल मेसोरेक्टल एक्सिजन या टीएमई का उपयोग आपके रेक्टम यानी मलाशय में कैंसर के और उसके साथ साथ वो कैंसर जो कि आपके रेक्टम यानी मलाशय के आसपास के लिम्फ नोड्स यानी लसिका ग्रंथि में फैल गया हो सकता है, उसके इलाज के लिए किया जाता है। ये टोटल मेसोरेक्टल एक्सिजन की प्रक्रिया आपके पेट में एक चीरा करने के साथ शुरू होगी। आपके पेट के अंदर आपके सर्जन आपके रेक्टम यानी मलाशय के ऊपर की बड़ी आंत को उसका आवरण करने वाले ऊतकों से अलग करेंगे। उसके बाद आपके रेक्टम यानी मलाशय और मेसोरेक्टम को आपके पेल्विस यानी श्रोणी के ऊतकों से अलग किया जाएगा। आपकी बड़ी आंत को आपके रेक्टम यानी मलाशय के ऊपर के हिस्से में विभाजित किया जाएगा और उसे स्टेपल्स या टांकों के साथ बंद किया जाएगा। आपके रेक्टम यानी मलाशय को आपके एनल कैनाल यानी गुदा नहर के ऊपर के हिस्से में विभाजित किया जाएगा और उसे निकाल दिया जाएगा। उसके बाद आपके सर्जन आपके कॉलन यानी बृहदांत्र, जिसके अंत में एक पाउच यानी थैली बनाएँगे। ये पाउच यानी थैली रेक्टम यानी मलाशय की तरह काम करेगा, क्योंकि ये आपके फिसिस यानी मल को संग्रहित करेगा। इसे पाउच यानी थैली को आपके एनल कैनाल यानी गुदा नहर से जोड़ा जाएगा। प्रक्रिया के अंत में आपके पेट में किए गए चीरे को स्टेपल्स या टांकों के साथ बंद किया जाएगा। इस समय जब तक ये नया जोड़ ठीक नहीं हो जाता, तब तक के लिए आपके सर्जन कभी-कभी फिसिस यानी मल को आपके शरीर में से बाहर निकालने के लिए एक अलग रास्ता बना देंगे। ऐसा करने के लिए आपके सर्जन आपके पेट में एक अलग चीरा करेंगे और उसके माध्यम से आपकी छोटी आंत का एक लूप यानी हिस्सा बाहर निकालेंगे। इस लूप को खोला जाएगा और उसे चीरे से जोड़ा जाएगा। इस ओपनिंग यानी मुख को स्टोमा कहा जाता है। स्टोमा के साथ एक थैली को जोड़ा जाएगा ताकि फिसिस यानी मल बाहर निकलकर इसमें इकट्ठा हो सके। बाद में जब आपकी बड़ी आंत ठीक हो जाती है तो आपको स्टोमा को बंद करने के लिए एक और प्रक्रिया करवाने की आवश्यकता होगी। इससे फिसिस यानी मल आपके शरीर में से सामान्य रूप से गुजर पाएँगे। यदि आपको रेक्टम यानी मलाशय को निकालने के लिए सर्जरी के बारे में कोई सवाल है तो अपने स्वास्थ्य देखभाल प्रदाता से बात करें।